42 is here. स्वागत और अभिनंदन आपका xzimer के इस नए वीडियो में। खादी, नेचुरल और हर्बल ऐसे शब्द हैं जिनका भारतीय जनमानस में एक अलग ही प्रभाव है और इन्हीं प्रभावों का फायदा कंपनियां उठाती हैं। उन्हें लगता है कि इन नामों के साथ अगर वे कोई प्रोडक्ट्स लोगों को बेचेंगी तो लोग बिना सवाल करके खरीद लेंगे और अगर उनके प्रोडक्ट सस्ते होंगे तब तो सोने पर सुहागा। और इन सभी चीजों के साथ कॉस्मेटिक बाजार में अपने प्रोडक्ट बेचने वाली खादी नेचुरल के प्रोडक्ट्स हैं कितने नेचुरल, यही है इस वीडियो का विषय जिसमें आप जानेंगे खादी नेचुरल के कौन से प्रोडक्ट्स करें किक और कौन से पिक। ये और इसके अलावा और भी बहुत कुछ है इस वीडियो में आपकी जानकारी के लिए। इस वीडियो के लिए आज मैं डिस्क्लेमर वीडियो की शुरुआत में ही दे रहा हूं। मैंने पिछले कुछ वीडियोस में खादी के लगभग पांच प्रोडक्ट आपको रिकमेंड किए थे। उन सभी प्रोडक्ट्स की पूरी इंग्रेडिएंट लिस्ट खादी से पूछ कर ही मैंने आपको रिकमेंड किया था। लेकिन ऐसा करना एज ए यूट्यूबर तो ठीक है, लेकिन एज ए कंज्यूमर मुझे यह लगता है कि मेरे लिए प्रोडक्ट की इंग्रेडिएंट लिस्ट प्रोडक्ट पर ही लिखी होनी चाहिए। सभी के लिए कंपनी को ईमेल करना संभव नहीं होता। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि मैंने सभी पुराने वीडियोस के डिस्क्रिप्शन से खादी के सभी प्रोडक्ट्स की परचेज लिंक को हटा दिया है। खादी नेचुरल के 150 से ज्यादा प्रोडक्ट्स मार्केट में आते हैं और सभी प्रोडक्ट की इंग्रेडिएंट लिस्ट वीडियो में लिखना संभव नहीं है, इसीलिए आपको स्क्रीन पर प्रोडक्ट्स के नाम लिखे मिल जाएंगे और इन सभी प्रोडक्ट्स की जो भी इंग्रेडिएंट लिस्ट कंपनी ने डिस्क्लोज किया है उसका पूरा विश्लेषण करके मैंने वर्ड फाइल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप उसे डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। तो आइए अब बात करते हैं खादी नेचुरल के प्रोडक्ट्स के बारे में। सबसे पहला प्रोडक्ट मैंने चुना है Khadi natural rose water toner. इस प्रोडक्ट में कंपनी की इंग्रेडिएंट लिस्ट में आपको पानी, गुलाब की पत्तियां और एलोवेरा एक्सट्रैक्ट लिखा मिल जाएगा। पानी में एलोवेरा जेल मिलाकर उसे रखने पर उसमें बदबू आने लगती है और कंपनी ने इस प्रोडक्ट को बिना प्रिजर्वेटिव कैसे बनाया यह कंपनी ही जाने, इसीलिए इस प्रोडक्ट को आपको किक करना चाहिए। इसके अलावा खादी के सात अलग अलग फेस वॉश भी आते हैं। फेस वॉश या कोई भी क्लेंजिंग प्रोडक्ट्स जैसे सोप, शैम्पू, बॉडी वॉश या हैंड वॉश तीन तरीके से बनाए जाते हैं। पहला है सोपोनिफिकेशन, दूसरा है सर्फेक्टेंट और तीसरा और सबसे घटिया तरीका है सोप बेस। कई सारी कंपनियां सोप बेस को लेकर क्लेंजिंग प्रोडक्ट्स को बनाती हैं, लेकिन उस सोप बेस को बनाने के लिए गाय, सुअर, भेड़ की चर्बी या किस वेजिटेबल ऑयल का इस्तेमाल किया गया है यह कंपनी और भगवान के अलावा किसी को पता नहीं होता। इसके अलावा खादी नेचुरल के सभी फेस वॉश प्रोडक्ट में आर्टिफिशियल कलर कंपनी ने मिलाया है, लेकिन इंग्रेडिएंट लिस्ट में उसकी कहीं कोई चर्चा नहीं है। कोलतार से बने आर्टिफिशियल कलर हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही घातक होते हैं। खादी अपने प्रोडक्ट्स की इंग्रेडिएंट लिस्ट में जो नाम लिखता है उससे कोई भी फेस वॉश नहीं बन सकता, इसीलिए आपको खादी नेचुरल के सभी सातों फेस वॉश प्रोडक्ट्स को किक करना चाहिए। इसके बाद नंबर आता है मॉइस्चराइजर का। कंपनी आठ अलग अलग तरह के मॉइस्चराइजर बनाती है। इनमें से पहले चार ऐसे ब्रांड्स हैं जिनमें कौन से जानवर या पौधों की चर्बी मिली है यह पता लगाना असंभव है, लेकिन मिनरल ऑयल आपको इंग्रेडिएंट लिस्ट में लिखा मिल जाएगा। और मेरी आपको यही सलाह है कि कोई भी मिनरल ऑयल बेस्ड प्रोडक्ट का इस्तेमाल आपको नहीं करना चाहिए। इसके अलावा कंपनी सभी प्रोडक्ट्स में आर्टिफिशियल कलर मिलाती है, लेकिन इसकी चर्चा इंग्रेडिएंट लिस्ट में कहीं नहीं है। खादी नेचुरल वाले लोगों को अच्छे से बना रहे हैं, इसीलिए आपको इन चार मॉइस्चराइजर ब्रांड्स को किक करना चाहिए। बाकी बचे चार मॉइस्चराइजर में भी कंपनी ने कमाल किया है। बिना प्रिजर्वेटिव के कोई प्रोडक्ट लंबे समय तक सुरक्षित नहीं रखा जा सकता। किसी भी ब्रांड में प्रिजर्वेटिव की कोई चर्चा नहीं है। लोशन, मॉइस्चराइजर और क्रीम में पानी और तेल का मिश्रण होता है, लेकिन पानी और तेल को आपस में बांधकर रखने वाले इंग्रेडिएंट, जिसे इमल्सीफायर कहते हैं, उसकी चर्चा इंग्रेडिएंट लिस्ट में कहीं नहीं है। और इन दोनों इंग्रेडिएंट के बगैर कोई भी प्रोडक्ट नहीं बनाया जा सकता, इसलिए आपको खादी के किसी भी मॉइस्चराइजर को नहीं खरीदना चाहिए। किक कीजिए। इसके बाद नंबर आता है लिप बाम का। छह अलग अलग तरह के लिप बाम कंपनी बनाती है। इंग्रेडिएंट लिस्ट पढ़ने से आपको लगेगा कि प्रोडक्ट बहुत अच्छा है, लेकिन जैसे ही आप लिप बाम को हाथ में लेते हैं तो आपको पता चलेगा कि इसमें तो कंपनी ने कलर मिला रखा है, जिसकी चर्चा इंग्रेडिएंट लिस्ट में कहीं नहीं है। कलर की क्या ओरिजिन है यह पता नहीं, और आर्टिफिशियल कलर कैंसर और एंडोक्राइन प्रॉब्लम्स जैसी कई सारी चीजें आपको मुफ्त में दे देते हैं, इसीलिए आपको इन सभी लिप बाम्स को किक करना चाहिए। अब आइए बात करते हैं खादी के क्रीम्स की। पंद्रह अलग अलग क्रीम्स खादी नेचुरल बनाती है। उसके अलग अलग उपयोग हैं, जैसे कोई क्रीम एक्ने के लिए है, कोई डे क्रीम है, नाइट क्रीम है, रिंकल क्रीम है, फुट क्रीम है, hand cream, massage cream, anti ageing, anti blemishes cream के नाम से इनके ब्रांड आते हैं। और इनमें से किसी भी प्रोडक्ट की इंग्रेडिएंट लिस्ट पूरी नहीं है। बेस जैसा कि मैंने पहले ही आपको बताया किन जानवरों की चर्बी के साथ मिलकर बना है यह पता नहीं है, इमल्सीफायर और प्रिजर्वेटिव गायब हैं, तो इसीलिए आपको इन सभी क्रीम्स को किक करना चाहिए। इसके अलावा कंपनी दो अलग अलग तरीके के बॉडी बटर भी बनाती है, जिसमें कंपनी ने डिस्क्लोज किया है एक टॉक्सिक प्रिजर्वेटिव, एडिटा, कलर और आर्टिफिशियल फ्रेग्रेंसेस। इन टॉक्सिक इंग्रेडिएंट से बने इन प्रोडक्ट्स को आपको किक करना चाहिए। इसके बाद मैंने विश्लेषण किया खादी नेचुरल की हर्बल ब्राउन मेहंदी और ब्लैक मेहंदी को। इन दोनों मेहंदी ब्रांड में शुक्र है कंपनी ने यह माना है कि उन्होंने पीपीडी मिला रखा है, जो आपको बहुत बीमार करने का प्लान है। इसीलिए आपको अगर अपनी जिंदगी से प्यार है तो इन ब्रांड्स को किक कीजिए। इसके अलावा कंपनी पांच अलग अलग ब्रांड नेम से हेयर कलर भी बनाती है, जिसकी इंग्रेडिएंट लिस्ट में इंडिगो, हिना के अलावा कई अन्य चीजें भी कंपनी ने मिला रखा है। मैंने एक वीडियो में इनके प्रोडक्ट्स को रिकमेंड करके बहुत पछताया। अच्छे इंग्रेडिएंट और खराब फॉर्मुलेशन की वजह से आपको इन ब्रांड्स को किक करना चाहिए। इसके बाद नाम आता है खादी के Organic Amla Powder. Ingredient list में कोई टॉक्सिक इंग्रेडिएंट नहीं है, आप इन्हें पिक कर सकते हैं। इसके बाद नंबर आता है खादी नेचुरल हेयर सीरम का। मेरे प्रश्न के उत्तर में कंपनी ने इस प्रोडक्ट के बेस को कोकोनट ऑयल बताया था, लेकिन कंज्यूमर के लिए कंपनी से पूछना संभव नहीं है, इसीलिए आपको इस प्रोडक्ट को किक करना चाहिए। इसके बाद नंबर आता है ऑयल्स का। सत्रह अलग अलग तरह के हेयर ऑयल कंपनी बनाती है और सबसे पहला हेयर ऑयल है Khadi natural pure amla hair oil. इसकी इंग्रेडिएंट लिस्ट पूरी और सेफ है, इसलिए आप इस प्रोडक्ट को पिक कर सकते हैं। इसके बाद आपको अपनी स्क्रीन पर ऐसे हेयर ऑयल ब्रांड्स का नाम देखने को मिलेगा जिनकी इंग्रेडिएंट लिस्ट तो बहुत अच्छी है, लेकिन सभी ब्रांड्स में कंपनी ने आर्टिफिशियल कलर मिला रखा है, जिसकी चर्चा इन्होंने इंग्रेडिएंट लिस्ट में नहीं की है, इसीलिए आपको इन सभी ब्रांड्स को पिक करना चाहिए। इसके बाद मैंने एनालाइज किया खादी के sweet almond hair and body oil और ऑलिव ऑयल को। इंग्रेडिएंट लिस्ट में कंपनी ने रेयर हर्ब्स लिख कर रखा है, लेकिन इन्होंने कौन से हर्ब मिलाए हैं इसके बारे में कोई विस्तृत विवरण न होने के कारण आपको इन प्रोडक्ट्स को किक करना चाहिए। बाकी बचे छह ऑयल्स में जिनमें मसाज और हेयर ऑयल शामिल हैं, कंपनी ने मिनरल ऑयल मिला रखा है, इसीलिए आपको इन सभी प्रोडक्ट्स को किक करना चाहिए। कंपनी एक तरफ कहती है कि उन्होंने अपने कुछ ब्रांड में मिनरल ऑयल नहीं मिलाया है, दूसरी तरफ कंपनी मिनरल ऑयल मिलाकर हेयर ऑयल बेच रही है। ये कैसा मजाक ये लोगों के साथ कर रहे हैं, ये तो भगवान जानते हैं। खादी नेचुरल अपने ग्राहकों को लाजवाब तरीके से उल्लू बना रही है। यह ब्रांड ना तो खादी है, ना नेचुरल है और ना हर्बल है, इसीलिए आपको इन सभी छह हेयर ऑयल ब्रांड्स को किक करना चाहिए। इसके बाद नाम आता है बाथ ऑयल का, जिसमें कंपनी ने प्रोपाइलीन ग्लाइकॉल मिलाया है और बेस लापता है, इसलिए किक कीजिए। इसके अलावा कंपनी एक स्लिमिंग ऑयल भी बनाती है। ऑयल लगाने से कोई भी पतला नहीं होता, सिर्फ बेवकूफ बनता है और कंपनी ने लोगों को बेवकूफ बनाने के लिए यह फॉर्मुलेशन किया है, इसलिए आपको इसे किक करना चाहिए। बात ऑयल्स की हो रही है तो अब इसेंशियल ऑयल की भी बात कर ले। बारह तरीके के इसेंशियल ऑयल कंपनी बनाती है, लेकिन इन प्रोडक्ट्स को इन्होंने बनाया कैसे है, यानी निर्माण की प्रक्रिया क्या है, इसका कोई भी विवरण इंग्रेडिएंट लिस्ट में नहीं मिलता और जब तक एक्सट्रैक्शन प्रोसेस का पता ना हो कोई भी इसेंशियल ऑयल आपको नहीं खरीदना चाहिए, इसलिए आप इन सभी इसेंशियल ऑयल्स को किक कीजिए। अब बात करते हैं हेयर कंडीशनर के। चार अलग अलग हेयर कंडीशनर कंपनी बनाती है। बिना प्रिजर्वेटिव के हेयर कंडीशनर कैसे बनाया जाता है ये तो मुझे पता नहीं, जब पता चलेगा तो शायद मैं पिक कर लूं, लेकिन तब तक खादी के इन चारों हेयर कंडीशनर को आपको किक करना चाहिए।
मेरी समझ से आजकल देश में दो ही लोग बना रहे हैं, एक का नाम है खादी और दूसरे का नाम आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। और आइए अब बात करते हैं खादी के हेयर क्लेंजर यानी शैम्पू का। 28 अलग अलग तरह के हेयर क्लेंजर कंपनी बनाती है। सभी प्रोडक्ट में 50% इंग्रेडिएंट गायब हैं और जो 50% उन्होंने लिखे हैं उसमें 35% तो पानी है। कंपनी ने इन शैम्पूज को बनाने के लिए कौन से क्लेंजर या बेस का इस्तेमाल किया है, कौन से केमिकल और चर्बी मिलाया है, यह कंपनी के अलावा किसी को पता नहीं है। और जब तक इंग्रेडिएंट लिस्ट पूरी ना हो आपको इनमें से कोई भी ब्रांड इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। इन सभी ब्रांड्स को किक कीजिए। इसके बाद नंबर आता है खादी के सोप का। यहाँ पे तो कंपनी ने कमाल ही किया है, 38 अलग अलग तरह के सोप बनाए हैं जिनकी इंग्रेडिएंट लिस्ट में आए बाएं शाएं जो मन में आया सब लिख डाला है। साथ ही मैंने 6 अलग अलग बॉडी वॉश को भी इसी के साथ ऐड कर दिया है क्योंकि इंग्रेडिएंट लिस्ट एक ही जैसी है और ये दोनों क्लेंजिंग प्रोडक्ट्स हैं। बॉडी वॉश और सोप ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जिनको बनाने के लिए वेजिटेबल ऑयल सपोनिफाई किया जाता है। कंपनियां प्रोडक्ट्स की कॉस्ट को कम करने के लिए सस्ते बेस का उपयोग करती हैं जिसमें गाय, सुअर और भेड़ों न जाने किन किन चीजों की चर्बी मिली होती है, ये तो सिर्फ ब्रह्मा ही जानते हैं। इसीलिए इंग्रेडिएंट लिस्ट में कंपनियां ज्यादा कुछ लिखती नहीं है। जरा सोचिए कि हमारे बुजुर्ग मंगल पांडे जैसे शहीदों ने जानवरों की चर्बी से बने कारतूस न खींचने के लिए अपनी जान दे दी। आज उन्हीं की अगली पीढ़ी अपने चेहरे पर जानवरों की चर्बी अपना पैसा खर्च करके लगा रही है। अगर आज वो जिंदा होते तो उनकी आत्मा को कितना दुख होता। इसीलिए आप शहीदों के बलिदान का करें विश्वास और जब तक इंग्रेडिएंट लिस्ट क्लियर ना हो तब तक प्रोडक्ट को ना करें इस्तेमाल। सभी प्रोडक्ट्स को किक करना चाहिए। और आइए अब बात करते हैं सनस्क्रीन की। कंपनी 7 सनस्क्रीन लोशन बनाती है जिसमें इन्होंने 15, 20, 30, 40, 50 और 60 एसपीएफ तक के प्रोटेक्शन देने का वादा करने वाले प्रोडक्ट मार्केट में लॉन्च किए हैं। लेकिन अगर आप इनकी इंग्रेडिएंट लिस्ट को पढ़ेंगे तो आपको इनमें कोई भी फर्क नहीं मिलेगा। वो कौन सा जादू है जिसे कंपनी करके इनके एसपीएफ प्रोटेक्शन को बढ़ा रही है सेम इंग्रेडिएंट लिस्ट के साथ, ये तो कंपनी ही जानती है। और मैं इस जादू के लिए कोई पैसे नहीं खर्च करना चाहूंगा, इसीलिए आपको इन सभी प्रोडक्ट्स को किक करना चाहिए। साथ ही कंपनी 2 आफ्टर सन जेल भी बनाती है। कंपनी द्वारा बनाए गए इन जेल्स में कोई भी प्रिजर्वेटिव नहीं है और बिना प्रिजर्वेटिव के ये प्रोडक्ट्स इन्होंने कैसे बनाए ये तो भगवान ही जानते हैं, इसीलिए आपको इन प्रोडक्ट्स को किक करना चाहिए। साथ ही कंपनी 2 बाथ साल्ट भी बनाती है, लेकिन बेस में कंपनी ने क्या मिलाया है यह तो इन्होंने बताया नहीं है, इसीलिए आपको इनको किक करना चाहिए।
हैंड सैनिटाइजर में तो इन्होंने और ही जादू कर रखा है और वो कमाल ये है कि कंपनी कहती है कि इसमें इन्होंने 70% कंसंट्रेशन का अल्कोहल मिलाया है, लेकिन उसकी मात्रा नहीं बताया है। इसीलिए आपको इन दोनों ब्रांड्स को किक करना चाहिए। साथ ही कंपनी अलग अलग पांच हैंड वॉश भी बनाती है और इन हैंड वॉश को बनाने के लिए किस चीज की चर्बी का इस्तेमाल किया गया है, वह जानवरों की है या वेजिटेबल ऑयल से मिली है, यह कंपनी ने नहीं बताया है। लेकिन इन्होंने यह तो जरूर ही बताया है कि इसको बनाने के लिए आर्टिफिशियल फ्रेग्रेंसेस और कलर का इस्तेमाल किया गया है, इसीलिए आपको इन सभी प्रोडक्ट्स को किक करना चाहिए। और आइए अब बात करते हैं दो eye wash, sorry vegetable wash. इनकी इंग्रेडिएंट लिस्ट अधूरी है, इसीलिए आपको इन प्रोडक्ट्स को किक करना चाहिए। तो यह था खादी नेचुरल के कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स का कच्चा चिट्ठा। यह कंपनी लोगों की भावनाओं और धार्मिक आस्थाओं के साथ ऐसा मजाक इसलिए कर पा रही है क्योंकि खादी नेचुरल खद्दरधारी मगरमच्छों से प्रेरित और पोषित है। बिना सरकारी सहयोग और अधिकारियों के साठगांठ के यह कंपनी अपने ग्राहकों को इतने सालों से ऐसे बेफिक्र होकर लूट रही है, यह आश्चर्य की बात है। और सबसे बड़ा मजाक तो यह है कि इस ब्रांड को खादी ग्रामोद्योग ने भी सर्टिफाई किया है। तो धर्म जात के नाम पर बढ़ते रहिए और इन बेईमान कंपनियों से लुटते रहिए। अगर नहीं लुटना चाहते हैं तो मेरी एडवाइस को फॉलो कीजिए। और मैं हूं डॉक्टर सतीश पांडे, डॉक्टरी छोड़ कॉस्मेटिक के चोर पकड़ रहा हूं और ईमेल पर कंपनियों की बद्दुआएं बटोर रहा हूं। तो आज का यह वीडियो यहीं पर होता है समाप्त। आपके प्रश्नों और प्रतिक्रियाओं की प्रतीक्षा रहेगी, कमेंट कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों से इसे शेयर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका अनंत धन्यवाद। नमस्कार।